नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आपका स्वागत है चाय की चर्चा पे। बुधवार का दिन है, 5 जनवरी तारीख है और मार्केट थोड़े थोड़े लाल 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 हल्के हल्के दिख रहे हैं। तो चर्चा करते हैं सबसे पहले यूएस मार्केट की। यूएस मार्केट में कल नैस्डैक थोड़ा 200 पॉइंट की गिरावट दिखी उसमें, बट 300 से ज़्यादा पॉइंट गिर गया था और बाद में इसने थोड़ी अच्छी खासी रिकवरी दी। सुबह सुबह हल्की फुल्की गिरावट है यूएस मार्केट में, माइनस एट्टी थ्री पॉइंट, इधर माइनस साठ पॉइंट। और बात करें जर्मनी के मार्केट की, उसमें भी पॉइंट थ्री नाइन पर गिरावट है। निक्केई बिल्कुल बिल्कुल फ्लैट है। हैंगसेंग में ढाई सौ पॉइंट के लगभग की गिरावट है। और चाइनीज़ मार्केट एक दिन तेज, एक दिन अल्टरनेटिव दिन उन्होंने बांध लिए। एक दिन ग्रीन रहता है, एक दिन रेड रहता है, एक दिन ग्रीन रहता है, एक दिन रेड रहता है। ये चाइनीज़ मार्केट की हालत है। अपना मार्केट थोड़ा बहुत फ्लैट खुलता हुआ दिख रहा है अभी तक के हिसाब से। अभी 8 बजे नहीं है अभी तक के हिसाब से। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, इतना आसान नहीं होगा जैसे फ्राइडे को तेज़ी करी पैसा बन गया, मंडे को तेज़ी करी पैसा बन गया। कल भी देखा होगा आपने ऊपर नीचे हो रहा था, बट अल्टीमेटली तेज़ी करी तो पैसा बन गया। ध्यान से सुनिएगा, आज इतना आसान नहीं होगा, ठीक है, आज इतना आसान नहीं होगा। आपको तेज़ी तभी करनी है जब NIFTY 17,800 के ऊपर रहता है। तो अगर वो 17,800 के नीचे चला जाता है, आपको तेज़ी की पोजीशन काट लेनी है। यह बात, बात जो है अपने गांठ बांध लीजिए। सेल करना है नहीं करना है, मैं उसके बारे में आगे आऊँगा, समझिए इस चीज़ को। सिमिलरली BANKNIFTY में अगर BANKNIFTY thirty five thou-, thirty six thousand eight hundred and fifty के ऊपर रहता है तो ही आपको बाइंग की पोजीशन में बने रहना है। जैसे ही 850 के नीचे चला जाता है, आपको बाइंग की पोजीशन काट लेनी है, ठीक है। कोई भी 5 मिनट की कैंडल उसकी 850 के नीचे क्लोज हो, आपको बाइंग की पोजीशन काट लेनी है। ऐसे ही अगर आप NIFTY में 17,800 के ऊपर कोई बाइंग की पोजीशन बनाते हैं तो जैसे ही कोई 5 मिनट की कैंडल 17,800 के नीचे क्लोज होती है, आपको वहाँ से भी बाइंग की पोजीशन काट लेनी है। ये तो हो गई कंडीशन कि भाई हमें बाइंग में कब बना। अब आप सेल भी कर सकते हैं जैसे ही नीचे की तरफ 765 टूटे, 765 नी-, बैंक, BANKNIFTY में, ओ सॉरी NIFTY में नीचे की तरफ से टूटे, आप सेल करिए। आपके टारगेट रहेंगे इंट्राडे के 740, 725, 740 पहला, 725 दूसरा। इन केस 725 टूटता है, इन केस 725 टूटता है, आपको सेल साइड में बने रहना है। आपका तीसरा टारगेट निकल के आएगा 690 के लगभग।
ठीक है, सिक्स सात सौ कह लीजिए या सिक्स नाइन्टी कह लीजिए। प्रॉफिट बुक, प्रॉफिट बुक। फिर आपको कब सेल साइड में बैठना है दोबारा, अगर 670 टूटता है तो, अगर 670 टूटता है तो ये हो गया आपका NIFTY. नीचे की तरफ कब सेल करना है, ध्यान दीजिए, वीडियो को दोबारा सुनिएगा, जो मैंने बोला है उसको करिएगा। बाय साइड बने रहिए, 17,800 के ऊपर रहता है, बाय साइड बने रहिए, कोई दो राय नहीं है। ऐसे ही BANKNIFTY में अगर 36,800 के नीचे रहता है, 36,800 के नीचे रहता है, तो आप सेल इनिशिएट कर सकते हैं। आपके टारगेट नीचे की तरफ thirty six seven hundred, thirty six six forty, thirty six five hundred twenty के लगभग ये नीचे के टारगेट रहेंगे। और छत्तीस पाँच सौ टूटता है तो छत्तीस चार सौ, छत्तीस दो सौ के लिए भी तैयार रहिएगा। पर वेडनेसडे है, मुझे रेंज बाउंड लग रहा है, तो जहाँ पे सौ डेढ़ सौ पॉइंट मिले BANKNIFTY में प्रॉफिट बुक करिएगा, जहाँ NIFTY में तीस चालीस पॉइंट मिले प्रॉफिट बुक करिएगा। प्रॉफिट बुक करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। वो तेज़ी रहती है, जो मैंने लेवल बोले हैं, डेटा भी तेज़ी का मौजूद है, तेज़ी करिए, बिंदास करिए, बट जैसे ही वो लेवल ब्रेक होते हैं तेज़ी नहीं करनी है। और सेल के जो मैंने लेवल बताए हैं उसके हिसाब से 30-40 पॉइंट के लिए NIFTY पक्का सेल करिएगा, BANKNIFTY सौ डेढ़ सौ पॉइंट के लिए पक्का सेल करिएगा। अपने पॉइंट लीजिएगा, एक एक लॉट बुक करिएगा, दूसरे लॉट को कॉस्ट पे ले आइएगा और तमाशा देखिएगा क्या होता है क्या नहीं होता। जितना गिरता है फिर उस लॉट के हिसाब से बुक कर लीजिए, नहीं गिरता है तो कॉस्ट पे आके उसका ऐसा लेट होने दीजिए। तेज़ी जब ही करनी है जब वो लेवल आएंगे। दो तीन दिन में अच्छी खासी तेज़ी हो गई है, आज भी तेज़ी होती है तो बने रहिएगा। सत सत्रह हज़ार नौ सौ तक आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। चलिए, thank you very much.